नमस्कार दोस्तों, मैं आप सबका चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं दोस्तों आप सभी की सेवा में कुछ महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के जो आपके लिए बेहद लाभकारी साबित होने वाली हैं दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, शीघ्र पतन, वीर्य वृद्धि, नपुंसकता को दूर करने का रामबाण इलाज प्याज। जी हाँ दोस्तों, शीघ्र पतन, वीर्य वृद्धि, नपुंसकता में प्याज द्वारा किया जाने वाला रामबाण इलाज। प्याज एक अति गुणकारी सब्जी है। ये सब्जी कम है, औषधि ज़्यादा है दोस्तों। प्याज नाड़ी संस्थान, शारीरिक मानसिक काम शक्ति को ताकत देता है। प्याज और घी का संयोग गुणकारी है। प्याज कई गंभीर बीमारियों के लिए रामबाण है। यौन शक्ति के वर्धन, संवर्धन एवं संरक्षण के लिए प्याज एक सस्ता एवं सुलभ विकल्प है दोस्तों। प्याज की सब्जी घी से छौंक कर बनाने से अधिक पौष्टिक और स्वादिष्ट हो जाती है। प्याज का रस और घी मिलाकर पीने से ताकत बढ़ती है। कच्चे प्याज के टुकड़ों पर नींबू निचोड़ कर खाने से भोजन जल्दी पचता है। प्याज और शहद दोनों मिलाकर गर्म प्रकृति के बन जाते हैं, अतः गर्भवती स्त्रियों को दोनों को मिलाकर सेवन नहीं करना चाहिए दोस्तों, वो केवल प्याज ही खाएं। आइए हम जानते हैं प्याज के शक्तिवर्धक प्रयोग के बारे में। वीर्य वृद्धि, नपुंसकता दूर करने के लिए। जी हाँ दोस्तों, वीर्य वृद्धि के लिए सफ़ेद प्याज के रस के साथ शहद लेने पर फायदा होता है। सफ़ेद प्याज का रस, शहद, अदरक का रस और घी का मिश्रण 21 दिनों तक लगातार लेने से नपुंसकता दूर हो जाती है। शीघ्र पतन और सेक्सुअल डिजायर बढ़ाने के लिए 100 ग्राम अजवाइन को सफ़ेद प्याज के रस में भिगोकर सुखा लें। सूख जाने पर फिर यही प्रक्रिया दोहराएं। ऐसा तीन बार करें। अच्छी तरह सूख जाने पर इसका बारीक पाउडर बना लें। अब इस पाउडर को पाँच ग्राम घी और पाँच ग्राम शक्कर के साथ सेवन करें। इस प्रयोग को 21 दिन तक लेने पर शीघ्र पतन की समस्या से राहत मिलती है दोस्तों। एक किलो प्याज का रस, एक किलो शहद और आधा किलो शक्कर मिलाकर डिब्बे में पैक कर लें। इसे 15 ग्राम की मात्रा में एक माह तक नियमित सेवन करें। इसके प्रयोग से सेक्सुअल लाइफ डिजायर में वृद्धि होती है दोस्तों। एक किलो प्याज के रस में आधा किलो उड़द की दाल मिलाकर पीसकर पेस्ट बना लें। इसे सुखाकर एक किलो प्याज के रस में मिलाकर फिर से पीस लें। इस पेस्ट को 10 ग्राम की मात्रा में लेकर भैंस के दूध में पकाएं और शक्कर डालकर पी जाएं। इस योग का सेवन तीन दिन तक नियमित सुबह शाम करें, जिससे आपकी कमजोरी दूर हो जाएगी दोस्तों और कामेच्छा में बढ़ोतरी होगी। तो जी हाँ दोस्तों, इस प्रकार से देखा आपने कि प्याज के द्वारा हम कैसे अपनी मर्दाना ताकत को बढ़ा सकते हैं। अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछ और महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के, कुछ और महत्वपूर्ण बातों को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों। अगली बार हम आप सभी से मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।